हेलो गाइस, आप सभी लोगों का बार फिर से स्वागत है हमारे नई वीडियो में। आज अपन इस लोगों में इस वीडियो में बात करेंगे European T10 Cricket League के चैंपियनशिप वीक के पंद्रहवें मैच के बारे में। यह मैच खेला जाएगा ओल्ड विक्टोरियंस वर्सेस साइमस के बीच। टाइमिंग है दस बजे इंडियन टाइमिंग के अनुसार स्टार्ट होएगा। डेट देखे बीस मार्च दो हज़ार चौबीस आज ही की है। वेदर की बात करें तो वेदर क्लियर है, बारिश के कोई भी चांस नहीं है। वेन्यू देखें तो काटमा ओवल काटमा पर खेले जा रहा है इस टूर्नामेंट के सभी मैच, तो आज का भी इसी वेन्यू पर है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक आर्टिफिशियल पिच है जिसके बिहेवियर में कुछ भी चेंज नहीं आता, सेम रहती है बैटर और बॉलर के लिए। और फर्स्ट इनिंग स्कोर देखें तो 130 से लेके 140 तक बनता है एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर, ठीक है। वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो 108 मैच हो चुके हैं, जिसमें से उनसाठ मैच जीते हैं बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने और उनपचास मैच जीते हैं बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने, ठीक है। तो यानी थोड़ा बहुत एडवांटेज बैटिंग फर्स्ट वाली को है, ठीक है। वीडियो पसंद आप पूरा देखना बिना स्किप करा, ताकि इस मैच से रिलेटेड आपको सारी वीडियो अपडेट की जानकारी हो जाए, कौन कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट है, कौन सी टीम मजबूत है, कौन सी टीम वीक है और कौन कौन से प्लेयर वाइस कैप्टन कैप्टन के दावेदार है, ठीक है। साथ ही चैनल के सब्सक्राइब कर लेना ताकि इस टूर्नामेंट से रिलेटेड आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे। साथ ही आईपीएल स्टार्ट हो रहा तो कल से आपको आईपीएल के वीडियो भी हम प्रोवाइड करवाएंगे ताकि आपको एक अच्छी टीम बनाने में हेल्प मिल सके, ठीक है। और साथ ही टेलीग्राम का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, तो उससे भी ज्वाइन हो जाना, जिससे आपको ये फ़ायदा होगा कि इस मैच से रिलेटेड सारी अपडेट मिलेगी, बैटिंग ऑर्डर, प्लेइंग इलेवन, कोई नए प्लेयर खेल रहे हैं तो उसके स्टैट्स, साथ ही जो फाइनल टीम होती है वो भी हमारे टेलीग्राम चैनल पर हम प्रोवाइड करवाते हैं, ठीक है। बात करते हैं पहली टीम की, ओल्ड विक्टोरियंस की, जिन्हों की टीम ने इस टूर्नामेंट में नौ मैच खेले, सात मैच जीती है, दो मैच हारी है। अच्छी खासी टीम है और बढ़िया बैट्समैन है इनों के पास। इनों की तरफ से ओपनिंग करा जॉन्टी जेनर वर्सेज जूलियस सेम्यूरर, ठीक है। पहले बात करते हैं जॉन्टी जेनर की, जिसने इस टूर्नामेंट में नौ मैच में साढ़े तीन सौ रन बनाए, लगभग अड़तीस की एवरेज से। मस्ट पिक प्लेयर है और फर्स्ट बैटिंग में सी वी सी भी ट्राई कर सकते हैं, सिलेक्शन कर लेते हैं, साथ के साथ टीम भी बनाते हुए चलेंगे अपन। इनों की तरफ ओवरऑल रिकॉर्ड की बात करें तो छः मैच में उनचालीस की एवरेज से एक सौ पचपन रन बनाए, ओवरऑल रिकॉर्ड भी बढ़िया है। टी ट्वेंटी के रिकॉर्ड की बात करें तो उनचालीस मैच में नौ सौ रन बनाए उनतीस की एवरेज से, ठीक है। तो तीनों रिकॉर्ड बढ़िया है और इस टूर्नामेंट में बहुत बेहतरीन फॉर्म में है, तो ये अपनी टीम में मस्ट पिक है। उसके बाद है जूलियस सेम्यूरर, जिसने इस टूर्नामेंट के तीन मैच में तैंतीस की एवरेज से निन्यानवे रन बनाए, साथ ही छः ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए पाँच विकेट लिए, यानी ओपनिंग कर रहा है और कंफर्म दो ओवरों की गेंदबाजी करा रहा है, तो कैप्टनसी का मस्ट पिक प्लेयर है और इसको लेना भी आपके लिए कंपलसरी है। सिलेक्शन भी हाई है इसका, तिरानवे परसेंट सिलेक्शन है। इसके बाद है जेमी वॉटलिंग, और अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है तो आप इन तीनों में से ही कैप्टन वाइस कैप्टन टेक सकते हो दोनों को, ठीक है। इसके बाद जेमी वॉटलिंग इस टूर्नामेंट में नौ मैच में दो सौ निन्यानवे रन बनाए, छत्तीस की एवरेज से, एक ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए इसने जीरो विकेट लिए। पहले जब ग्रुप स्टेज के मैच चल रहा था जब ये बढ़िया फॉर्म में था, लेकिन जब से चैंपियनशिप वीक स्टार्ट हुआ थोड़ी फॉर्म इसकी गिर गई है, तो इसको सेलेक्ट तो करना पड़ेगा, सिलेक्शन हाई है और बढ़िया प्लेयर है, ठीक है, कभी भी एक अच्छी पारी खेल सकता है। तो आज के मैच में भी इंपॉर्टेंट है और आप इसको वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हैं क्योंकि विकेट कीपिंग के पॉइंट भी आपको प्रोवाइड करवाएगा।
इसके बाद है नेक्स्ट प्लेयर जैक विल्सन। इसने इस टूर्नामेंट के तीन मैच में उनतीस रन बनाए, छः ओवरों की गेंदबाजी करी, चार विकेट लिए, नंबर चार पर बल्लेबाजी कर रहा है, साथ ही दो दो ओवरों की हर मैच में गेंदबाजी करवा रहा है तो यह भी मस्ट पिक प्लेयर है और विकेट भी लेके जा रहा है, चार विकेट लेके गया है। इसके बाद है जेम्स डकेट, जिसके इस टूर्नामेंट की बात करें तो नौ मैच में 126 रन बनाए और पंद्रह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए नौ विकेट लिए। तो बॉलिंग और बैटिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर रहा है तो अपन इसको भी सेलेक्ट कर लेते हैं और सिलेक्शन भी आई है। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो ओडीआई का रिकॉर्ड है जिसमें सात मैच में इसने सत्तावन रन बनाए, आठ विकेट लिए, ठीक है, यह भी मस्ट पिक है। इसके बाद है स्कॉट सिम्पसन, जिसने इस टूर्नामेंट में जिसने इस टूर्नामेंट में नौ मैच में अट्ठारह ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए ये विकेट इसने दस लिए हैं, ना कि एक विकेट लिया है, ठीक है, ये बाय मिस्टेक हो गया, दस विकेट लिए हैं। और ओवरऑल रिकॉर्ड की बात करें इस प्लेयर की, स्कॉट सिम्पसन की, तो डोमेस्टिक टेस्ट मैच का जिसमें दो मैच में उन्नीस रन बनाए हैं, छः ओवरों की गेंदबाजी करवाई, पाँच विकेट लिए। इसके बाद है थियो पुलमैन, जिसने इस टूर्नामेंट के आठ मैच में तेरह ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए पाँच विकेट लिए। टी टेन का रिकॉर्ड देखें तो तेरह मैच में बारह ओवरों की गेंदबाजी कराई और सात विकेट लिए। मस्ट पिक प्लेयर है ये भी, बॉलिंग करवाता है पर विकेट कम मिलते हैं तो ट्राई कर सकते हो इसको। इसके बाद है वो भी फर्स्ट गेंदबाजी में। इसके बाद है मैथ्यू वेब, जिसने सात मैच में बारह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए आठ विकेट लिए। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो ग्यारह मैच में दो सौ पंद्रह रन बनाए, तीस की एवरेज से, अट्ठाईस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए ग्यारह विकेट लिए। उसके बाद है जॉनी हार्वर्ड, जिसने इस टूर्नामेंट के तीन मैच में बैटिंग बॉलिंग कुछ नहीं करी है। इसके बाद है रॉबी फॉरेस्ट, जिसने भी बैटिंग बॉलिंग कुछ नहीं करी है। ओवरऑल रिकॉर्ड पाँच मैच में सत्तर रन का है और तीन विकेट लिए, ठीक है। यहाँ से प्लेयर बता ही दिए मैंने, Matthew Webb, Scott Simpson, Ross Duckett, इसमें से किसी भी एक प्लेयर के साथ आप जा सकते हैं या थियो पुलमैन, ठीक है। किसी भी अगर बॉलिंग होती है तो दो प्लेयर ट्राई करना, और अगर पहले बैटिंग होती है तो आप किसी एक प्लेयर के साथ जा सकते हैं, ठीक है। और बेस्ट ऑप्शन स्कॉट सिम्पसन है क्योंकि स्टार्टिंग में गेंदबाजी करवाता है, ठीक है। अभी फ़िलहाल के लिए अपन एक भी सेलेक्ट नहीं करते, बात करते हैं दूसरी टीम की। तो बेंच पे इनके दो प्लेयर हैं, इनमें से कोई खेलेगा तो उसके स्टेट्स हम आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करवा देंगे। बात करते हैं दूसरी टीम साइमस की, जिसने इस टूर्नामेंट में दस मैच दस मैच खेले हैं, दो मैच तीन सात मैच जीती और तीन मैच हारी है। बढ़िया टीम है और अच्छे खासे प्लेयर है इसमें। इनों की तरफ से पहला प्लेयर आता है जेसन, जो आपके लिए सी वी सी का चॉइस है इस मैच में। ओवरऑल रिकॉर्ड की बात करें, पंद्रह मैच में छः सौ इकतालीस रन बनाए, अट्ठावन की एवरेज से। दस मैचों में इस टूर्नामेंट के तीन सौ इकतालीस रन बनाए, पैंतीस की एवरेज से। बढ़िया शानदार रिकॉर्ड है और सी वी सी का इस मैच में यह अच्छा चॉइस है। अगर इनों की टीम पहले बैटिंग करती है तो आप कैप्टन वाइस कैप्टन दे सकते हो। इसके बाद एक क्रिस डुकाटी ओपनिंग कर रहा है, साथ ही विकेट कीपिंग कर रहा है। इस टूर्नामेंट के दस मैचों में दो सौ नौ रन बनाए, बाईस की एवरेज से। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो पंद्रह मैच में तीन सौ पैंसठ रन है और तीस की एवरेज से। मस्ट पिक प्लेयर है ये भी, विकेट कीपिंग सेक्शन से आप ट्राई तो कर ही सकते हो, साथ ही वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो क्योंकि विकेट कीपिंग के पॉइंट भी देगा आपको ये। इसके बाद एक कार्सन मैकुलगम, जिसने 10 मैच में 240 रन बनाए, लगभग 24 की एवरेज से। 20 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए 14 विकेट लिया, यानी बॉलिंग और बैटिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करता है और यह भी इस मैच में सी वी सी का एक बहुत शानदार चॉइस है। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें सत्ताईस मैच में दो सौ बयासी रन बनाए, इक्कीस की एवरेज से। तिरयालीस ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए तैंतीस विकेट लिए। उसके बाद है जॉन मर्चेट, जिसने इस टूर्नामेंट में 25 मैचों में एक उन्यासी रन बनाए, तेरह की एवरेज से। इस टूर्नामेंट के दस मैचों में एक सौ चौहत्तर रन बना रखे हैं, आठ ओवर की गेंदबाजी करवाई है, पाँच विकेट लिए। बॉलिंग कब करवा रहा है अपन बल्लेबाजी? अगर फर्स्ट बल्लेबाजी हो तो आप इसको ट्राई करना, सेकंड बल्लेबाजी में आप इसको ट्राई मत करना, ठीक है। लेकिन फिलहाल के लिए सिलेक्शन आई है इसलिए ले लेते हैं और फाइनल टीम तो वैसे टेलीग्राम के बाद आपको मिली जाएगी। इसके बाद है मैक्स बार्टन, जिसने इस टूर्नामेंट में दस मैच में एक सौ सैंतीस रन बनाए और ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो दस मैचों का है जिसमें एक सौ इक्यावन रन तीस की एवरेज से बनाए। इसके बाद है एलन काउटर, जिसने इस टूर्नामेंट के दस मैचों में सिक्सटी सेवन रन बनाए, उन्नीस ओवर की गेंदबाजी करी है, ग्यारह विकेट लिए। यह भी एक अच्छा बॉलर और लगभग हर मैच में गेंदबाजी करवा रहा है और अच्छी गेंदबाजी करवा रहा है, तो अपन यहाँ से इसको भी सेलेक्ट कर लेते हैं। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो तीस मैच में इकतालीस रन दस की एवरेज से, बीस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए तेरह विकेट है। इसके बाद एक क्लाइन नोल्टी, जिसने इस टूर्नामेंट में दस मैचों में सत्रह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए छः विकेट लिए। बॉलिंग करवा रहा है पर विकेट कम मिल रहे हैं तो इसको अपन नहीं लेंगे। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें बारह मैचों का, जिसमें ग्यारह इनिंग में गेंदबाजी करवाते हुए इसने ग्यारह विकेट लिए। इसके बाद जेकब मोल्डर, यह प्लेयर भी गेंदबाजी करवा रहा है हर मैच में दो दो ओवरों की, लेकिन इसको भी विकेट कम मिल रहे हैं। और इस इन मैचों पर ज़्यादातर आपको बल्लेबाजों पर ध्यान देना है, ना कि गेंदबाजों पर। दस मैच में उन्नीस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए सात विकेट लिए। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो पंद्रह मैचों का है, जिसमें अट्ठाईस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए बाईस विकेट है। फर्स्ट गेंदबाजी में आप इसको ट्राई कर सकते हैं। इसके बाद एडम एशले, जिसने नौ मैच में दस रन बनाए इस टूर्नामेंट में, विकेट कीपिंग सेक्शन से मिलेगा। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो तीन मैच में जीरो रन है। इसके बाद है मार्क बीच, जिसने इस टूर्नामेंट में दस मैचों में तेरह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए दस विकेट मिले, दस विकेट लिए है। विकेट तो अच्छे मिल रहे हैं लेकिन इसकी बॉलिंग थोड़ी कम मिल रही है और यह एक अच्छा बॉलर है तो अपन को इसको ट्राई करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद है लास्ट प्लेयर क्रिस रॉबिन्सन, जिसने इस टूर्नामेंट में तीन मैचों में बैटिंग बॉलिंग कुछ नहीं करी। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो चौदह मैचों का, जिसमें एक रन बनाया, जीरो की एवरेज से सोलह ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए सोलह विकेट लिए, ठीक है। बेंच पे दो प्लेयर है तो इन दोनों में से कोई भी खेलेगा तो उसके स्टेट्स हम आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करवा देंगे, ठीक है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करो, कुछ दिक्कत लगी हो तो कमेंट करो, साथ ही हमारे टेलीग्राम और चैनल ये यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि इस टूर्नामेंट से रिलेटेड आपको सारे वीडियो मिल जाए। और साथ ही आईपीएल के भी हम कल से वीडियो डालेंगे तो आपके पास आईपीएल के वीडियो भी आ जाएंगे, वो भी इसी प्रकार से हमने चार्ट के थ्रू समझाएंगे, जिसमें हम प्लेयर के ओवरऑल रिकॉर्ड, आईपीएल रिकॉर्ड, साथ ही हेड टू हेड रिकॉर्ड और रिसेंट फॉर्म सभी लेके आएंगे, जिसमें आपको एक अच्छी टीम बनाने में हेल्प मिल सकती है, ठीक है। बात करते हैं टीम की, तो टीम हमने आपके सामने बनाई दी है। अब ये जो टीम है इसमें आपको कोई चेंज करना है तो मैं बता देता हूँ कौन कौन से प्लेयरों को आप चेंज कर सकते हैं। मार्क बिस्ट की जगह जे मेल्डोर को ले सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा एक जे मर्चेंट को आपको फर्स्ट बैटिंग में ट्राई करना है और क्रिस डुकाटी को भी आप रिमूव कर सकते हैं कुछ टीमों में, ठीक है, सभी टीमों में नहीं करना है। क्रिस डुकाटी को रिमूव करके जब आप यहाँ से स्कॉट सिम्पसन को लेंगे तो यहाँ से क्रिस डुकाटी को रिमूव करके मैक्स बार्टन को ट्राई कर सकते हो। कुछ टीम इस प्रकार से बना सकते हैं, लेकिन अगर आप उसका ऊपर का गेंदबाज नहीं ले रहे हो तो आपको ऊपर का विकेट कीपर लेना पड़ेगा, ठीक है। अगर ऊपर से आप विकेट कीपर को हटाते हो जो ओपनिंग कर रहा है तो उसकी जगह आपको यहाँ से स्कॉट सिम्पसन को डालना है। अगर स्कॉट सिम्पसन क्योंकि स्टार्टिंग में गेंदबाजी करवाता है, अगर इसको नहीं लेते हो तो आप विकेट कीपर ले सकते हो, ठीक है।
तो यहाँ से अब बात कर लिए, इसके बाद एक प्लेयर बाकी रह गया है फिलहाल के लिए अपन जॉन मर्चेंट रख लेते हैं और फाइनल टीम हम हमारे टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करवा देंगे, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। कैप्टनसी की बात करें तो कैप्टनसी का इस मैच में सबसे अच्छा चॉइस जूलियस है। क्यों? क्योंकि तीन मैच में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दिया है और कार्सल भी आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टनसी का एक अच्छा चॉइस है, ठीक है। ये दो प्लेयर आप कैप्टन वाइस कैप्टन रख सकते हो। वाइस कैप्टनसी की बात रख, कैप्टन रख सकते हो इन दो प्लेयरों का आप, ठीक है। Head to head grand league और मिनी ग्रैंड लीग सब में। फिलहाल के लिए जे सी और कैप्टन रहेगा। वाइस कैप्टनसी की बात करें तो जेमी वॉटलिंग अच्छा पिक है, जॉन्टी जेनर, जेसन वैंडन मार्वे। इसके अलावा एक डिफरेंशियल के तौर पर जाओ तो जैक विल्सन को भी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि चार पर बैटिंग करा, साथ ही दो ओवरों की अच्छी खासी गेंदबाजी करवा रहा है, या फिर एलन कार्टर, ठीक है। यह हमने आपको बता दिया। फिलहाल के लिए अपन कार्लसन को बना देते हैं, या हमारी डेमो टीम है, फाइनल टीम हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको प्रोवाइड करवा देंगे। धन्यवाद।